अस्सलामुअलैकुम। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सा बटर चिकन है, एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल, उंगलियां चाटते रह जाओगे, इतना डिलीशियस बनता है और घर के हाजिर मसालों से रेडी हो जाता है। चलिए शुरू करते हैं आज की recipe. साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्राऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए, ये है आधा किलो चिकन बोनलेस, मैंने थाई पोर्शन लिया है, आप ब्रेस्ट पोर्शन ले सकते हैं। चर्बी निकाल लीजिए, दो तीन पानी से धो लीजिए और मैंने मीडियम मीडियम पीसेस किए हैं, आप देख सकते हैं। और इसे सबसे पहले तो मैंने दस पंद्रह मिनट के लिए छन्नी के ऊपर नितारने रख दिया था। दस पंद्रह मिनट हो गई तो एक प्याले में डाल दीजिए। अब इसमें डाल दीजिए वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच नमक, एक छोटा चाय का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, नींबू का रस आधा निचोड़ लीजिए और इसे बहुत अच्छे से मिक्स करके, ये पहला मैरिनेशन है, इसे ढक कर आप चाहें तो फ्रिज में रख सकते हैं या साइड पर रख दीजिए दस पंद्रह मिनट के लिए। चलिए अब हम दूसरा मैरिनेशन प्रिपेयर कर लेते हैं। एक छन्नी के अंदर है ना, मैंने तकरीबन दो टेबलस्पून जितनी नॉर्मल दही डालकर रखी थी और पानी जो सारा निकल गया तो मेरे को एक टेबलस्पून दही मिली, तो मैं अभी ये एक प्याले में डाल देती हूँ। अब इसमें डाल दीजिए आधा छोटे चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, आधा छोटे चाय का चम्मच भुना पिसा ज़ीरा पाउडर, आधा छोटा चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर। मैं यहाँ पर डेढ़ छोटे चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ, आप चाहें तो कम भी डाल सकते हैं और ज़्यादा स्पाइसी वाला आपका हो तो कम ही डालिएगा। अब वन फोर्थ छोटे चाय का चम्मच काला नमक और एक छोटे चाय का चम्मच कसूरी मेथी को हाथों की मदद से क्रश करके डाल दीजिए। एक टेबलस्पून तवे के ऊपर तेल डाल दीजिए और उसमें एक छोटा चाय का चम्मच बेसन डालकर उसे बहुत अच्छा भून लीजिए। जब कलर चेंज होने लगे कंटिन्यूस चलाते रहिएगा। जब कलर चेंज हो जाए चूल्हे को कर दीजिए बंद, एक प्याले में निकाल लीजिए और हल्का ठंडा हो जाए तो इसमें ये बेसन मैंने भून कर डाला है। सबसे पहले सारी चीज़ों को मिक्स कर लीजिए। मैं थोड़ा सा रेड फूड कलर तंदूरी का डाल रही हूँ, ये ऑप्शनल है, आपने नहीं डालना तो आप स्किप कर सकते हैं। और एक टेबलस्पून आप नॉर्मल रेगुलर तेल डाल सकते हैं, ये मैंने सरसों का यानी कि मस्टर्ड तेल डाला है। बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब ये जो मैरिनेट करी हुई चिकन साइड पर रखिए उसके अंदर ये हमारा सेकंड वाला मिक्सचर डाल दीजिए बहुत अच्छे से और ये सारी चिकन को बहुत अच्छे से वेल कोट कर लीजिए ऐसे। आप चाहें तो ढक कर इसे फ्रिज में एक डेढ़ घंटे के लिए रख सकते हैं या अगले दिन मैरिनेट करके रख दीजिए, नेक्स्ट डे बना लीजिएगा। मैं एक घंटे ढक कर फ्रिज में रख देती हूँ मैरिनेट करने के लिए। ये तकरीबन एक सौ पचास ग्राम मोटी-मोटी कटी हुई प्याज है। ये है समझिए ना तकरीबन सवा दो सौ ग्राम टमाटर हैं, ये भी मैंने मोटे-मोटे काट कर डाले हैं। और इसका चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए। अब इसमें डाल दीजिए चार पाँच कली लहसुन की, एक इंच अदरक का पीस मैंने मोटा-मोटा काट कर डाला है और वो दस काजू हैं। अब इसके अंदर डाल दीजिए गरम मसाले, तो तीन काली मिर्च, एक डंडी दालचीनी की, दो लौंग और एक तेज पत्ता, ये भी इसके अंदर डाल दीजिए।
सारी चीज़ों को मिक्स कर लीजिए। मैं थोड़ा सा एक टेबलस्पून जितना तेल डाल देती हूँ इसके अंदर और इसे तकरीबन एक मिनट तक फास्ट आंच पर फ्राई कीजिए। जब एक मिनट हो जाए, यहाँ पर मैं डाल देती हूँ एक छोटे चाय का चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। मिक्स कर लीजिए और ये जो मिर्च डाली है उसके बाद भी आधा एक मिनट तक फास्ट आंच पर फ्राई कर लीजिए। जब फ्राई हो जाए तो पानी डाल दीजिए। तकरीबन आप चाहें तो डेढ़ कप डाल सकते हैं, आप चाहें तो दो कप डाल सकते हैं। मैंने पौने दो कप डाला है, डेढ़ कप से थोड़ा ऊपर है और दो से कम है। वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच नमक डाल दीजिए और उसमें उबाल आ जाने दीजिए। जब उबाल आ जाए तो स्लो आंच करके तकरीबन चौदह पंद्रह मिनट तक इसे स्लो आंच पर पकने दीजिए। तकरीबन तेरह चौदह मिनट हो चुके हैं, चूल्हा मैंने कर दिया बंद और आप देख सकते हैं पानी कितने हद तक ड्राई हो गया है। अब इसमें डाल दीजिए तीन चार टेबलस्पून जितना मक्खन यानी कि बटर मस्का। मैं यहाँ भर भर के डाल रही हूँ, मतलब चार टेबलस्पून जितना ही है। इसे मिक्स कर लीजिए और इसे ऐसा खुला ही रहने दीजिए सो that बहुत अच्छे से ठंडा हो जाए, उसके बाद हम पीसेंगे। ये ठंडा हो रहा है जब तक हम जा रहे हैं हमारी चिकन को एक डेढ़ घंटा हो चुका है। तो एक फ्राई पैन के अंदर दो से चार टेबलस्पून जितना मक्खन डालिए। मैंने तो तकरीबन तीन चार टेबलस्पून जितना भर के डाला है। थोड़ा सा तेल डाल दीजिए और अभी ये जो मैरिनेट करी हुई चिकन है ये सारी डाल दीजिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर। और इसे फास्ट आंच पर इसे तकरीबन मसाला सारा डाल दीजिएगा, कोई भी रह ना जाए हमारे प्याले के अंदर। और इसे तकरीबन बार बार चलाते हुए दो तीन मिनट तक फास्ट आंच पर फ्राई कर लीजिए। दो तीन मिनट तक आप फ्राई कर लें चिकन को फास्ट आंच पर, तो चूल्हे को कर दीजिए स्लो आंच और तकरीबन दस ग्यारह मिनट तक दम पर स्लो आंच पर ढककर पकने दीजिए सो that हमारी चिकन भी पक जाए। अब पहले हमने तीन चार मिनट पकाया और फिर दस ग्यारह मिनट पकाएंगे तो चिकन हो जाएगी। तकरीबन ये देखिए दस ग्यारह मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं चिकन गल चुकी है। तो आप चाहें तो फास्ट आंच कर दें या मीडियम आंच कर कर इसका जो पानी है वो सारा सुखा लीजिए और बार बार चलाते रहिएगा तो इसमें भी फिर थोड़ा चिकन पकेगी। तो बाय the time ये ड्राई आउट होगा, चिकन पूरी तरीके से कम्प्लीटली ड्राई भी हो जाएगी और कुक भी हो जाएगी, पक जाएगी पूरी तरीके से। अगर आपको ज़्यादा टाइम लगे तो आप स्लो पे ज़्यादा टाइम रख सकते हैं। चलिए चिकन हो चुकी है, मैं बंद कर देती हूँ। जो हमने बॉईल किया था प्याज और टमाटर को वो ठंडा हो चुका है, तो इसे मिक्सर जार के अंदर डालकर बहुत अच्छा क्रीमी टेक्सचर होए तक पीस लीजिए। आप चाहें तो बैचेस में भी फ्राई कर सकते हैं। और ये देखिए टेक्सचर अच्छा हो गया ना। अब भी हमें क्या करना है, छन्नी से इसे छान लीजिए। नीचे Pateeli रखिए और छन्नी के अंदर ये सारा हमारा मिक्सचर डाल दीजिए और इस तरीके से छानते जाएं। अच्छा, मिक्सर जार के अंदर बहुत सारा लगा हुआ है तो मैंने थोड़ा सा पानी डालकर इसमें चलाकर डाल दिया है और बहुत अच्छे से ये देखिए हमें अच्छा टेक्सचर मिल जाएगा। और ये आप देख सकते हैं, तो जो भी ये निकला हुआ हो ये फेंक दीजिए और ये हमें क्रीमी टेक्सचर मिल गया ना हमारी ग्रेवी के लिए, तो इसे साइड पर रख दीजिए।
जिसमें मैंने प्याज टमाटर बॉईल किए थे उसी Pateeli के अंदर मैं डाल रही हूँ। आप चाहे तो फ्रेश Pateeli ले सकते हैं। तीन टेबलस्पून भरकर मक्खन यानी कि बटर डाल दीजिए और थोड़ा सा तेल डाल दीजिए और हल्का मेल्ट हो जाने दीजिए। मेल्ट हो जाए तब डाल दीजिए एक छोटे चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। स्लो कर दीजिए चूल्हे को और इसे बार बार चलाते रहिए। उसी दरमियान एक छोटा चाय का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दीजिए और स्लो आंच पर एक दो मिनट तक भून लीजिए अदरक लहसुन के पेस्ट को भी और ये जो हमारी लाल मिर्ची का पाउडर डाला है उसे भी। एक से दो मिनट हो जाए तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ थ्री फोर्थ छोटे चाय का चम्मच धनिया पाउडर, वन फोर्थ छोटे चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर और इसे भी डालकर चुटकी भर नमक डाल दीजिए और डालकर मिक्स कर लीजिए और स्लो आंच पर इसे भी एक दो मिनट तक पकने दीजिए। जब एक से दो मिनट हो जाए तो ये जो हमारी ग्रेवी जो हमने प्रिपेयर्ड मिली है हमें, जो हमने छान कर रखी है, सारी डाल दीजिए। कोई भी वेस्ट मत कीजिएगा। Pateeli के अंदर जो भी लगा हुआ हो सारा डाल दीजिए। इसे चला लीजिए और फास्ट आंच पर इसमें उबाल आ जाने दीजिए। जब बार बार चलाते रहिएगा, जब उबाल आ जाए तो इसको स्लो आंच कर कर आप चाहें तो ढक कर पकाएं या फिर ऐसे ही बिना ढके भी पाँच मिनट तक इसे पकने दीजिए। बीच बीच में इसे चलाते रहिएगा। जब पाँच मिनट हो जाए तो इसके अंदर मैं डाल देती हूँ एक छोटा चाय का चम्मच शक्कर और जो चिकन हमने साइड पर रखी है वो सारी डाल दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर इसके तेल के साथ सारा मसाला जो भी है लगा हुआ चिटका हुआ हमारी कढ़ाई के अंदर सारा डाल दीजिए। इसे चला लीजिए एक बार, चूल्हा फास्ट आंच पर कर दीजिए और इसमें उबाल आ जाने दीजिए। अगर आपको लगे नमक कम है तो आप नमक एडजस्ट कर लीजिए। अगर आपको बैलेंस कम लग रहा है तो हल्का सा आप शक्कर डाल सकते हो। मुझे परफेक्ट लग रहा है तो मैंने शक्कर यहाँ ऐड नहीं किया है। हल्का सा वन थोड़ा समझो ना दो तीन टेबल स्पून जितना पानी चलाकर मैंने इसमें डाल दिया है कि कोई भी चीज़ वेस्ट ना हो ना, जिसमें हमारा टमाटर का पेस्ट पड़ा था। अब इसमें उबाल आ गया तो स्लो आंच करके इसे ढककर पाँच छः मिनट तक दम पर पकने दीजिए। पाँच छः मिनट हो गए तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ एक से दो टेबलस्पून जितना भरकर मलाई। मैंने दो टेबलस्पून डाली है, आप तीन चार टेबलस्पून भी डाल सकते हैं। हम ज़्यादा मलाई खाते नहीं हैं, इसके लिए मैंने नहीं डाली है। एक छोटे चाय का चम्मच कसूरी मेथी को हाथों की मदद से क्रश करके डाल दीजिए, मिक्स कर लीजिए और ढककर स्लो आंच पर एक से दो मिनट तक इसे सिमर होने दीजिए। जब एक से दो मिनट हो जाए चूल्हे को कर दीजिए बंद और उसमें डाल दीजिए दो टेबलस्पून जितना भरकर मक्खन। मक्खन बटर चिकन है आफ्टर ऑल, तो मक्खन तो डालना बनता है ना। अच्छा, साइड पर मैंने कोयला जलाने रख दिया है। एक वाटी रख दीजिए बीच में और कोयला रख दीजिए गर्मा गर्म। उसके ऊपर तेल, घी या मक्खन डालें, क्विकली उसके ऊपर डालें और क्विकली ढाक दें और ढकने के बाद उसके ऊपर कुछ वजन रख दें। तकरीबन चार से पाँच मिनट तक ऐसे ही रहने दीजिए। गर्मा गर्म मैं इसे लच्छा पराठा के साथ सर्व कर रही हूँ। आप देख सकते हैं क्या बढ़िया लच्छा बने हैं। अच्छा, इसकी recipe चाहिए लच्छा पराठा की, लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। आप रोटी पराठा फुल्का किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। वैसे इनमें से कुछ की recipe लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। चलिए पाँच दस मिनट हो चुकी है, मैं निकाल लेती हूँ। कोयला फेंक दीजिए और ये बन गया हमारा बढ़िया सा मज़ेदार सा restaurant style butter chicken, एकदम फ्लेवरफुल माशाल्लाह।
गर्मा गर्म इसे प्याले में निकालें और सर्व करें। सर्व करने के टाइम पे थोड़ी सी कोथमीर यानी कि हरा धनिया गा, से गार्निश कीजिएगा और एक नींबू का टुकड़ा साइड पर रख दीजिएगा, जिसका मन किए वो निचोड़ कर खा लेगा। अच्छा, इस recipe के अंदर स्पाइस यानी कि हरी मिर्ची और लाल मिर्ची जो भी है इस recipe में अपने स्वाद अनुसार एडजस्ट कीजिएगा।
तो है ना मज़ेदार recipe आज की। अगर आप ये वाली recipe बनाएं तो मेरे साथ इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने कमेंट्स। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। Recipe अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार recipe के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।